हेलो गाइज, इस वीडियो लेक्चर में हम कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे hc verma बुक से, from obviously Newton's law chapter. तो हमारे सामने एक स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर 31 है बुक का, जहाँ पर ये एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन है जहाँ पर कि ब्लॉक एम इस तरह से स्ट्रिंग से नीचे लटका हुआ है और ये स्ट्रिंग पास ओवर हो रही है एक पुली से और एंड पे भी एक पुली के क्लैंप में अटैच्ड है और यहाँ से फिर एक ब्लॉक टू एम मास का अटैच्ड है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि what will be acceleration of mass M, two M, tension in the string and tension in the clamp holding this pulley. ठीक है, तो ये एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन है जहाँ पर सब कुछ फ्रिक्शनलेस है, कहीं पर कोई फ्रिक्शन नहीं है, स्मूथ है सब कुछ, लाइट स्ट्रिंग है, स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। तो इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे? तो सबसे पहले चीज़ कि ये टू ऑब्जेक्ट सिस्टम है, तो पहले हमें इन दोनों ऑब्जेक्ट में मास एम और टू एम में कंस्ट्रेंट रिलेशन निकालना है ऑफ एक्सेलरेशन। तो हम क्या मान सकते हैं? मान सकते हैं कि लेट से मास एम का एक्सेलरेशन ए है। इट्स वेरी ऑब्वियस कि वेट की वजह से ये मास एम नीचे आएगा, ये मास एम नीचे जाएगा तो ये टू एम किधर जाएगा? ये इस साइड जाएगा। तो हम इसका एक्सेलरेशन ए मान लेते हैं, टू एम का एक्सेलरेशन हम ए डैश मान लेते हैं। तो प्रीवियस लेक्चर में सीखा था कि जो कंसेप्ट है इसको सॉल्व करने का कि ए और ए डैश में क्या रिलेशन है वो हम कैसे निकालेंगे। मान लेते हैं कि इस स्ट्रिंग में tension है टी, तो जहाँ तक ये स्ट्रिंग जा रही है हर जगह tension क्या होगा? टी होगा। तो यहाँ पर भी tension क्या होगा? टी, यहाँ पर भी tension होगा टी। तो फिर इस ग्रीन वाले स्ट्रिंग में tension कितना होगा? Tension across a pulley should always be, net tension should always be zero. इसका मतलब इधर tension कितना हो जाएगा? इधर tension हो जाएगा टू टी। तो ये टू टी tension पुली के लिए भी और यही two T tension two M block के लिए भी। तो हम क्या लिख सकते हैं? हमें पता है कि summation of tension into acceleration is equal to zero. तो पहले एम ब्लॉक के लिए हम लिखेंगे तो हम लिखेंगे क्या? T into A plus two M के लिए हम क्या लिखेंगे? टू एम के लिए हम लिखेंगे two T into A dash equals to zero. तो मैग्नीट्यूड वाइज क्या हो रहा है यहाँ पर? Magnitude wise A is equal to minus of two A dash, T cancel. तो हमें क्या दिख रहा है कि ए जो है वो ए डैश का डबल है। ठीक है, तो हम लिख, हम ए डैश को क्या लिख सकते हैं? हम ए डैश को लिख सकते हैं मैग्नीट्यूड वाइज, ध्यान रखिएगा ये सिर्फ minus sign just direction show कर रहा होता है, हमें जस्ट मैग्नीट्यूड की ज़रूरत है, क्योंकि न्यूटन्स इक्वेशन में जो हमारा कन्वेंशन है वो कुछ ऐसा हमने बनाया है कि डायरेक्शन चाहे कुछ भी हो आंसर आपको सही आना है। तो आप कभी माइनस से कंफ्यूज नहीं होना है, माइनस को रहने दीजिए, आप जस्ट मैग्नीट्यूड देखिए कि मैग्नीट्यूड वाइज क्या दिख रहा है आपको कि A dash will be obviously what, magnitude of A dash will be just what, A by two, सिर्फ अगर मैग्नीट्यूड की बात करें तो। तो मैं देखिए कि ये इसका एक्सेलरेशन का हाफ है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा, हम जस्ट इक्वेशन लिखेंगे। तो मास एम के नीचे ऑब्वियसली क्या एक्ट कर रही है, ग्रेविटी एम जी इधर, ये नीचे उतर रहा है, तो मास एम के लिए हम इक्वेशन क्या लिखेंगे, M G minus T. मैंने प्रीवियस कई लेक्चर में बताया है कि हमारा इक्वेशन लिखने का कन्वेंशन ये होता है कि जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है, जिधर दिख रहा है हमें कि जिधर मोशन है उधर वाली फोर्स को हम पॉजिटिव मानते हैं और ऑपोजिट को हम नेगेटिव मानते हैं। तो मास एम नीचे आ रहा है इसलिए हमने ग्रेविटी के कंपोनेंट को हमने पॉजिटिव माना और tension अवे लग रहा है तो minus T equals to M into A. उसी तरीके से अब टू एम के लिए हम इक्वेशन लिखेंगे। टू एम क्या दिख रहा है हमें, राइट हैंड साइड जा रहा है, तो टू एम के ऊपर ग्रेविटी तो एक्ट हो रही है लेकिन ग्रेविटी डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट हो रही है। तो डाउनवर्ड डायरेक्शन का कोई, कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है ना इसके मोशन में, क्योंकि डाउनवर्ड डायरेक्शन या अपवर्ड डायरेक्शन तो इधर हो गया, तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, इसकी वजह से मोशन नहीं हो रहा। मोशन हो रहा है किस, किस फोर्स की वजह से, सिर्फ टू टी फोर्स की वजह से। तो हमेशा आप ध्यान रखिएगा कि फोर्सेज एक से ज़्यादा लग सकती हैं, लेकिन हमें इक्वेशन लिखने के वक्त सिर्फ उसी फोर्स को ध्यान रखना होता है जो फोर्स मोशन इंड्यूस कर रही है। तो यहाँ पर ये राइट हैंड साइड जा रहा है ना, तो राइट हैंड साइड कौन सी फोर्स है, सिर्फ और सिर्फ ये tension है। तो हम लिखेंगे twice of T equals to twice of M, और तो कोई फोर्स ही नहीं है इसके एक्स एक्सिस के अलॉन्ग, तो just twice of M into ये ए डैश है, ए डैश को हम क्या लिखेंगे, ए डैश को हम लिखेंगे ए बाई टू। तो ये जस्ट क्या हो गया, वापस से ये हो गया एम ए। हम इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर सकते हैं, इन दोनों को हम ऐड करेंगे क्या हो जाएगा, M G minus T plus two T यानी कि plus T equals to twice of M A. तो इस एडिशन से हमें कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें क्या करना, हमें करना ये चाहिए कि हमें एक वेरिएबल को सेपरेट करना है। तो एक वेरिएबल को सेपरेट करने का तरीका क्या है कि या तो हमें इन दोनों इक्वेशन को माइनस करना चाहिए था, ये इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 को, या फिर 2 से मल्टीप्लाई करके हमें ऐड करना चाहिए था। तो इन चीज़ों का भी आपको ध्यान रखना है कि लास्ट में हमें साइमल्टेनियसली दोनों इक्वेशन सॉल्व करने हैं, तो साइमल्टेनियसली जिससे सबसे जल्दी आंसर आए वो अप्रोच में लेना चाहिए। ओके, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर ये ऊपर वाले इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा twice of M G minus two T equals to twice of M A. अब हम ऐड करेंगे इक्वेशन 2 और इक्वेशन 3 को, तो two T minus two T cancel, तो जस्ट क्या बचा, twice of M G equals to twice M A plus M A, यानी कि थ्राइस ऑफ एम ए। यानी कि यहाँ से हमें क्या रिजल्ट आ रहा है कि acceleration is equal to M और एम तो कैंसिल हो जाएगा, acceleration is equal to two G by three. ठीक है, तो ये हमें एक्सेलरेशन मिल गया, यानी कि ये ए है मतलब कि acceleration of mass M. तो टेक्निकली ये आपको क्या मिल गया कि acceleration of mass M is two G by three. उसी तरह से फिर acceleration of mass two M कितना हो जाएगा, वो हमने पहले देखा है, ये इसका हाफ है, इसका मतलब कि जस्ट जी बाई थ्री। ठीक है, तो ये, ये रिजल्ट मिल गया हमें, ये भी रिजल्ट मिल गया। अब हमें निकालना है tension. Tension के लिए क्या कुछ करना है, बस इसी ए की वैल्यू को आप इक्वेशन में पुट कर दीजिए।
सो हम क्या करेंगे, जस्ट पुट कर देंगे कि M G minus T is equal to M into A की जगह पर two G by three. So T is equal to M G minus two M G by three, यानी टी इज इक्वल टू हो गया एम जी बाई थ्री। फाइन, तो ये हमें tension में निकल गई। इसका मतलब ये येलो स्ट्रिंग में tension हो गई एम जी बाई थ्री, तो ग्रीन स्ट्रिंग में tension क्या होगी इसकी, just double two M G by three. Fine, अब लास्ट पार्ट हमारा है tension in the clamp holding the pulley. तो ये देखिए इस पुली की बात हो रही है और ये इस क्लैम्प की बात हो रही है। तो हमने सीखा है कंसेप्ट कि net force on pulley is zero. Okay, तो इसी कंसेप्ट को आप इस वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि इस कंसेप्ट को अगर हम अप्लाई करेंगे तो फिर tension इन द क्लैम्प कितना आ रहा है। आप पहले पॉज करके वीडियो ट्राई कीजिए, फिर आप इसको रिज्यूम कीजिए। आई होप आपने पॉज किया हो। तो tension इन द क्लैम्प क्या आ रहा है, ये क्लैम्प ऐसा है, ये पुली यहाँ पर ऐसी है। इस पुली के इधर एक रस्सी ऐसे जा रही है और एक उसी रस्सी का हिस्सा इस तरफ आ रहा है। तो अगर हम पुली के लिए एफ बी डी ड्रॉ करें तो पुली के ऊपर कौन-कौन सी फोर्स ऐड हो रही है, tension इधर और tension इधर। Tension always acts away from the object, हमने कई दफ़ा कहा है इस बात को आपको। तो टी की वैल्यू हमें पता है एम जी बाई थ्री। तो नेट फोर्स अगर इस पर जीरो होना है तो एक फोर्स इधर है टी, एक फोर्स इधर है टी। इसका मतलब कि ये जो तीसरी फोर्स है जो कि यहाँ पर मान लेते हैं इसे हम टी डैश, तो ये टी डैश जो tension इन द क्लैंप है उसे क्या करना चाहिए, इन तीनों का वेक्टर सम क्या होना चाहिए, नेट फोर्स शुड बी जीरो। तो नेट फोर्स को जब जीरो करना है इसका मतलब कि इन दोनों का वेक्टर एडिशन क्या देगा आपको, ये टी और ये टी एक दूसरे से साथ 90 डिग्री पर है, राइट। तो यानी कि ये हमें टी और टी का वेक्टर एडिशन क्या देगा, square root of T square plus T square, यानी कि रूट टू टी। इसका मतलब ये टी डैश क्या होना चाहिए, ये टी डैश होना चाहिए इस डायरेक्शन में, क्योंकि टी प्लस टी का डायरेक्शन क्या होगा, टी प्लस टी का डायरेक्शन इधर होगा रूट टू टी। इसका मतलब कि ये जो टी डैश होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, वो इस तरफ होना चाहिए। तो टेक्निकली आपका T dash will be just what, root two times T. T की जगह पर हम क्या पुट कर देंगे, एम जी बाई थ्री। तो टी डैश का magnitude will be root two times M G by three और डायरेक्शन ये होगा, ताकि इन दोनों के रिजल्टेंट को वो बैलेंस आउट कर पाए। ओके, तो ये हमें लास्ट पार्ट भी सॉल्व हो गया, root two times M G by three. तो अक्सर कभी जो पुली के ऊपर क्वेश्चन होते हैं तो उसमें हमेशा ध्यान रखिए कि पुली के दोनों साइड से रस्सी लगी हुई होती है तो यहाँ पर भी tension है और यहाँ पर भी tension है, तो नेट tension जो है वो इस तरफ जा रहा है, इसका मतलब क्लैंप पे फोर्स किधर लगेगी, इस तरफ लगेगी, ठीक है। ये जो tension होगी यहाँ पर वो क्या होगी, टी डैश मान लेते हैं, that will be root two times of P. तो हमेशा कंसेप्ट ये है कि हमेशा net force on pulley is zero, ठीक है। जो हमारा सिलेबस है उसके हिसाब से net force on pulley is zero जब तक पुली मासलेस कंसिडर किया जा रहा है।